C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये अध्याय छह है, वर्ग और वर्गमूल। छह दशमलव छह दशमलव का वर्गमूल। संख्या सत्रह दशमलव चौसठ के वर्गमूल पर विचार कीजिए। चरण एक, दशमलव संख्या का वर्गमूल ज्ञात करने के लिए हम पूर्ण संख्या पर सामान्य रूप से बार लगाते हैं, अर्थात सत्रह दशमलव भाग पर भी पहले दशमलव स्थान से प्रारंभ करके बार लगाते हैं और सामान्य रूप से आगे बढ़ते जाते हैं। हम सत्रह के ऊपर एक बार और चौसठ के ऊपर दूसरा बार पाते हैं। चरण दो, अब इसी तरह आगे बढ़ते हैं। सत्रह पर बार सबसे बाईं ओर है और चार वर्ग छोटा है सत्रह से, जो कि छोटा है पाँच वर्ग से। इस संख्या को भाजक के रूप में लीजिए और सबसे बाईं बार के नीचे की संख्या भाज्य के रूप में लीजिए, अर्थात सत्रह। भाग दीजिए और शेष फल ज्ञात कीजिए। यहाँ पर जब हमने सत्रह को चार से भाग किया तो ऊपर हमें चार मिला और सोलह से घटाने पर शेष फल एक मिला। चरण तीन, शेष फल एक है। अगली बार के नीचे की संख्या अर्थात चौसठ शेष फल के दाएँ लिखिए, एक सौ चौसठ प्राप्त कीजिए। यहाँ पर हमने एक के साथ चौसठ संख्या लिखकर एक सौ चौसठ संख्या प्राप्त की है। चरण चार, भाजक को दुगना कीजिए और दाईं तरफ़ लिखिए। पहले चौसठ दशमलव भाग में था, अतः भागफल में दशमलव रखिए। हमने एक सौ चौसठ के बाईं ओर बयासी को लिख दिया है और ऊपर चार के साथ दशमलव भी लिख दिया है। चरण पाँच, हम जानते हैं कि बयासी गुणा दो बराबर है एक सौ चौसठ, अतः नई संख्या दो है। भाग दीजिए और शेषफल ज्ञात कीजिए।
चरण छः, अतः शेषफल शून्य है। अब शेष कोई बार नहीं है, अतः सत्रह दशमलव चौंसठ का वर्गमूल बराबर है चार दशमलव दो। यहाँ पर जब हमने एक सौ चौंसठ से एक सौ चौंसठ घटाया तो हमें शून्य शेषफल मिला। पृष्ठ संख्या 114, उदाहरण तेरह, बारह दशमलव दो पाँच का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। हल, हमने बारह के ऊपर एक बार डाला और दूसरा बार पच्चीस के ऊपर डाला। बारह को तीन से भाग करने पर हम ऊपर तीन पाते हैं और बारह से नौ घटा देते हैं। नई संख्या 325 मिलती है, जिसे पैंसठ से भाग करने पर हम शेषफल शून्य पाते हैं और ऊपर संख्या तीन दशमलव पाँच पाते हैं। अतः बारह दशमलव दो पाँच का वर्गमूल बराबर है तीन दशमलव पाँच। किस तरफ़ बढ़ें? संख्या एक सौ छिहत्तर दशमलव तीन चार एक पर ध्यान दीजिए। पूर्ण संख्या और दशमलव संख्या के दोनों भागों पर बार लगाइए। दशमलव भाग में क्या तरीका है जो पूर्ण भाग से भिन्न है? एक सौ छिहत्तर पर ध्यान दीजिए। हम दशमलव के पास के इकाई स्थान से प्रारंभ करके बाईं तरफ़ जाते हैं। प्रथम बार छिहत्तर के ऊपर और दूसरा बार एक के ऊपर है। दशमलव तीन चार एक के लिए हम दशमलव से प्रारंभ करके दाईं तरफ़ जाते हैं। पहला बार तीन चार के ऊपर और दूसरा बार लगाने के लिए हम एक के बाद शून्य रखते हैं और इस प्रकार दशमलव तीन चार एक शून्य बनाते हैं। उदाहरण चौदह, एक वर्गाकार क्षेत्र का क्षेत्रफल 2304 मीटर वर्ग है। इस वर्गाकार क्षेत्र की भुजा ज्ञात कीजिए। हल, वर्गाकार क्षेत्र का क्षेत्रफल बराबर है 2304 मीटर वर्ग। इसलिए वर्गाकार क्षेत्र की भुजा बराबर है 2304 का वर्गमूल मीटर वर्ग। हम पाएँगे कि 2304 का वर्गमूल बराबर है 48 मीटर। इस प्रकार वर्गाकार क्षेत्र की भुजा 48 मीटर है।
हमने यहाँ पर एक सारणी बनाई है। खड़ी रेखा के बाईं ओर संख्या चार लिखी है और दाईं ओर संख्या 2304 लिखी है। तेईस के ऊपर एक बार है, शून्य चार के ऊपर दूसरा। तेईस से सोलह घटाने पर हमें नई संख्या 704 मिलती है। 704 को 88 से भाग करने पर हमें ऊपर संख्या 48 मिलती है और नीचे शेषफल शून्य मिलता है। उदाहरण पंद्रह, एक विद्यालय में 2401 विद्यार्थी हैं। पीटी अध्यापक उन्हें पंक्ति एवं स्तंभ में इस प्रकार खड़ा रखना चाहते हैं कि पंक्तियों की संख्या स्तंभ की संख्या के बराबर हो। पंक्तियों की संख्या ज्ञात करो। हल, माना कि पंक्तियों की संख्या x है, अतः स्तंभ की संख्या बराबर है x, इसलिए विद्यार्थियों की संख्या बराबर है x गुणा x बराबर है x वर्ग, अतः x वर्ग बराबर है 2401 अर्थात x बराबर है 2401 का वर्गमूल बराबर है उनचास होता है। पंक्तियों की संख्या बराबर है उनचास। यहाँ पर हमने एक सारणी बनाई है। 2401 में 24 के ऊपर एक बार है, शून्य एक के ऊपर दूसरा। 24 को 4 से भाग करने पर हम संख्या 16 पाते हैं और ऊपर 4 पाते हैं। 16 को 24 से घटाने पर हम नीचे 8 और नई संख्या 801 पाते हैं, जिसे नवासी से भाग करने पर हम ऊपर उनचास पाते हैं और शेषफल शून्य पाते हैं। छह दशमलव सात वर्गमूल का अनुमान लगाना। निम्न स्थितियों पर विचार कीजिए। एक, देवेशी के पास कपड़े का एक वर्गाकार टुकड़ा है, जिसका क्षेत्रफल 125 सेंटीमीटर वर्ग है। वह जानना चाहती है कि क्या वह 15 सेंटीमीटर भुजा का रुमाल बना सकती है। यदि यह संभव है तो वह जानना चाहती है कि इस टुकड़े से अधिक से अधिक कितनी लंबाई का रुमाल बनाया जा सकता है।
पृष्ठ संख्या 115 दो, मीना और शोभा ने एक खेल खेला। पहली संख्या देती है एवं दूसरी उसका वर्गमूल देती है। मीना ने पहले प्रारंभ किया, उसने 25 कहा और शोभा ने तुरंत पाँच उत्तर दिया। तब शोभा ने कहा इक्यासी और मीना ने नौ उत्तर दिया। यह तब तक चलता रहा जब तक मीना की संख्या ढाई सौ तक पहुँच गई। अब शोभा उत्तर नहीं दे सकी। तब मीना ने कहा, शोभा, तुम कम से कम एक ऐसी संख्या बताओ जिसका वर्ग ढाई सौ के नजदीक हो। इन सभी स्थितियों में वर्गमूल अनुमान करने की जरूरत होती है। हम जानते हैं कि 100 छोटा है ढाई सौ से और ढाई सौ छोटा है 400 से और 100 का वर्गमूल है 10 तथा 400 का वर्गमूल है 20। अतः 10 छोटा है ढाई सौ के वर्गमूल से, जो कि छोटा है 20 से। लेकिन फिर भी हम वर्ग संख्या के करीब नहीं हैं। हम जानते हैं कि 15 वर्ग बराबर है 225 और 16 वर्ग बराबर है 256। अतः 15 छोटा है 250 के वर्गमूल से, जो कि छोटा है 16 से, और 250 225 की अपेक्षा 256 के बहुत पास है। अतः 250 का वर्गमूल लगभग 16 है। प्रयास कीजिए, निम्नलिखित संख्याओं के निकटतम पूर्ण संख्याओं का अनुमान लगाइए। एक अस्सी का वर्गमूल, दो एक हजार का वर्गमूल, तीन साढ़े तीन सौ का वर्गमूल, चार पाँच सौ का वर्गमूल। प्रश्नावली छह दशमलव चार एक। निम्नलिखित संख्याओं का वर्गमूल भाग विधि से ज्ञात कीजिए। एक दो हजार तीन सौ चार, दो चार हजार चार सौ नवासी, तीन तीन हजार चार सौ इक्यासी, चार पाँच सौ उनतीस, पाँच तीन हजार दो सौ उनचास, छः एक हजार तीन सौ उनहत्तर, सात पाँच हजार सात सौ छिहत्तर, आठ सात हजार नौ सौ इक्कीस, नौ पाँच सौ छिहत्तर, दस एक हजार चौबीस, ग्यारह तीन हजार एक सौ छत्तीस, बारह नौ सौ।
दो, निम्नलिखित संख्याओं में से प्रत्येक के वर्गमूल के अंकों की संख्या ज्ञात कीजिए, बिना गणना के। एक, चौसठ, दो, एक सौ चवालीस, तीन, चार हज़ार चार सौ नवासी, चार, सत्ताईस हज़ार दो सौ पच्चीस, पाँच, तीन लाख नब्बे हज़ार छः सौ पच्चीस, तीन, निम्नलिखित दशमलव संख्याओं के वर्गमूल ज्ञात कीजिए। एक, दो दशमलव पाँच छः, दो, सात दशमलव दो नौ, तीन, इक्यावन दशमलव आठ चार चार, बयालीस दशमलव दो पाँच पाँच, इकतीस दशमलव तीन छः। चार, निम्नलिखित संख्याओं में से प्रत्येक में न्यूनतम संख्या क्या घटाई जाए कि एक पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त हो जाए। इस प्रकार प्राप्त पूर्ण वर्ग संख्याओं का वर्गमूल भी ज्ञात कीजिए। एक, चार सौ दो दो, एक हज़ार नौ सौ नवासी, तीन तीन हज़ार दो सौ पचास, चार, आठ सौ पच्चीस, पाँच, चार हज़ार। पाँच, निम्नलिखित संख्याओं में से प्रत्येक में कम से कम कितना जोड़ा जाए कि एक पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त हो जाए? इस प्रकार प्राप्त पूर्ण वर्ग संख्याओं का वर्गमूल भी ज्ञात कीजिए। एक, पाँच सौ पच्चीस, दो, एक हज़ार सात सौ पचास, तीन, दो सौ बावन, चार, एक हज़ार आठ सौ पच्चीस, पाँच, छः हज़ार चार सौ बारह। पृष्ठ संख्या एक सौ सोलह, छः। किसी वर्ग की भुजा की लंबाई ज्ञात कीजिए जिसका क्षेत्रफल 441 मीटर वर्ग है। सात, किसी समकोण त्रिभुज ABC में कोण B बराबर है 90 डिग्री। ए, यदि AB बराबर है 6 सेंटीमीटर, BC बराबर है 8 सेंटीमीटर तो AC ज्ञात कीजिए। B, यदि AC बराबर है 13 सेंटीमीटर, BC बराबर है 5 सेंटीमीटर तो AB ज्ञात कीजिए। आठ, एक माली के पास एक हज़ार पौधे हैं। इन पौधों को वह इस प्रकार लगाना चाहता है कि पंक्तियों की संख्या और कॉलम की संख्या समान रहे। इसके लिए कम से कम पौधों की संख्या ज्ञात कीजिए जिसकी उसे आवश्यकता हो।
नौ, एक विद्यालय में 500 विद्यार्थी हैं। पीटी के अभ्यास के लिए इन्हें इस तरह से खड़ा किया गया कि पंक्तियों की संख्या कॉलम की संख्या के समान रहे। इस व्यवस्था को बनाने में कितने विद्यार्थियों को बाहर जाना होगा? हमने क्या चर्चा की? एक, यदि एक प्राकृत संख्या m को n वर्ग के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, जहां n भी एक प्राकृत संख्या है, तब m एक वर्ग संख्या है। दो, सभी वर्ग संख्याओं के अंत में इकाई स्थान पर शून्य, एक, चार, पाँच, छह या नौ होता है। तीन, वर्ग संख्याओं के अंत में शून्यों की संख्या केवल सम होती है। चार, वर्गमूल वर्ग की प्रतिलोम संक्रिया है। पाँच, एक पूर्ण वर्ग संख्या के दो पूर्ण वर्गमूल होते हैं। धनात्मक वर्गमूल को संकेत उल्टे z द्वारा व्यक्त किया जाता है। उदाहरणार्थ, तीन वर्ग बराबर है नौ, नौ का वर्गमूल बराबर तीन होता है। यह पाठ यहीं समाप्त होता है। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.